बारिश आने से पहले हम सभी को अपने Terrace Garden में ये काम करना बहुत ही ज़रूरी है। नहीं करेंगे हम ये काम तो बाद में हमें परेशानी हो सकती है। तो बारिश आने से पहले हमें पौधों की cutting करना बहुत ही ज़रूरी है। फूलों वाले पौधों के साथ साथ सब्जी वाले पौधों की भी cutting की जाती है। कटाई छटाई करने से हमारा पौधा बारिश आते ही अच्छा घना हो जाएगा। साथ में जो हम सब्जी वाले पौधे पर cutting करेंगे, उससे हमारे पौधे पर ज़्यादा मात्रा में सब्जियाँ लगेंगी। तो किस प्रकार से cutting करना है जिससे कि हमारा पौधा ख़राब ना हो, cutting करने के बाद उनमें हमें क्या कुछ care करना है, ये सभी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। तो इसके लिए आपको वीडियो को पूरा अंत तक ज़रूर देखें। तो तो मेरा नाम है उर्मिला, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel village terrace garden में। अगर आप पहली बार हमारे वीडियो देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़रूर लाइक करें इसी तरह की और वीडियो देखने के लिए। तो कटाई छटाई हम फूल वाले पौधों की करते हैं, साथ में बैगन, मिर्च इस तरीके के छोटे पौधों की cutting की जाती है। तो पौधे की कटाई छटाई करने के लिए हमें चाहिए होगा कोई कटर या कैंची। तो आप जो भी चीज़ ले रहे हैं उसमें अच्छी धार होना चाहिए और इसका इस्तेमाल करने से पहले हमें इसे अच्छे से पानी से धो लेना है, जिससे कि हम जो पौधे कट करते रहते हैं तो कोई ना कोई बीमारी पौधों पर होती है तो वो इस कैंची या कोई भी कटर में आ जाती है, इसलिए हमें इसे साफ़ करना ज़रूरी है। तो आपको जो पिछले साल आपने बरसात में बैगन के, मिर्च के इस तरीके के पौधे लगाए हैं उनकी ही cutting करना है। अगर आपने सर्दियों में लगाए हैं तो उनकी भी आप cutting कर सकते हैं। cutting करने से इन पर नई ब्रांच आएंगी और फिर इनमें ज़्यादा बैगन लगेंगे। तो देखिए, इन बैगन के पौधों की cutting मैंने पहले ही कर दी थी, तो अब इनमें नई ग्रोथ आना शुरू हो गई है और बरसात आते ही ये पौधे पूरे हरे भरे और बहुत ज़्यादा इनमें ब्रांच आ जाएगी। तो अब हम इन पौधों को मैंने कट नहीं किया था, तो अब मैं इन पौधों की cutting करने वाली हूँ। अगर आपके पौधे भी कुछ इस प्रकार से बड़े-बड़े हो गए हैं तो उनकी cutting ज़रूर करें, फिर बरसात आते ही इनमें अच्छी ग्रोथ होगी, साथ में इनमें अच्छी फ्रूटिंग भी होगी। अगर हम इन्हें कट नहीं करेंगे तो जो मिट्टी में खाद है तो वो खाद इन्हीं ब्रांच को बढ़ने में चला जाएगा और जो नई ग्रोथ होगी वो स्लो होगी। इसलिए हमें इसको इस तरीके से एक शेप में कट कर देना है, जिससे कि ये पौधा देखने में भी अच्छा लगेगा। तो इस तरीके से मैंने इस पौधे की जो भी लंबी लंबी टहनियाँ थी उन्हें कट कर दिया है। साथ में मैं इसे नीचे से भी इसकी कुछ ब्रांच को हटा रही हूँ, क्योंकि नीचे जो ब्रांच होती है उनमें बहुत सारी बीमारी लग जाती है, तो हम कभी-कभी उन्हें देख नहीं पाते हैं। इसलिए हमें जो भी मिट्टी से टच हो रही है उन ब्रांच को हटा देना है। तो ये पौधा कुछ इस प्रकार का हो गया है और अब बरसात आते ही इनमें अच्छी ग्रोथ होने लगेगी। और इन्हें कट करने के बाद जो भी ब्रांच हमने कट की है उस पर हल्दी पाउडर ज़रूर लगाएँ और cutting थोड़ी तिरछी करें, जिससे कि पानी जो वहाँ पर रुका ना रहे, जिससे फंगस लगने की समस्या हमारे पौधों में नहीं होगी। तो इस तरीके से मैंने जिस भी ब्रांच को कट किया है वहाँ पर हल्दी पाउडर को पानी में भिगोकर लगा दिया है। तो ये भी भरता बैगन है जो कि मैंने अभी इस नए ग्रो बैग में रिपोर्ट किया है। तो इसकी cutting नहीं करेंगे क्योंकि ये हरा भरा है, साथ में इसकी पत्तियाँ भी बड़ी है। कुछ साइड की ब्रांच में निकाल रही हूँ जो मिट्टी से टच हो रही है। और जो भी आपके पौधों में सूखी ब्रांच दिखे उसे तुरंत हटा देना है। यहाँ पर भी हमारे बैगन के ढेर सारे पौधे लगे हुए हैं, इनकी भी ब्रांच बहुत बड़ी हो गई है, तो मैं इन सभी को कट कर रही हूँ। तो ये बैगन के पौधे मैंने सर्दियों में लगाए थे, तो इनसे मुझे बहुत ज़्यादा फ्रूटिंग मिली है और अब ये और घने हो जाएँगे, जिससे कि और ज़्यादा हमें इससे बैगन तोड़ने के लिए मिलेंगे। तो इनमें लंबे वाले बैगन हैं, सफ़ेद बैगन हैं, इस तरीके के तरह-तरह के बैगन मैंने सर्दियों में लगाए थे, जो पौधे अभी भी लगे हुए हैं। बैगन का पौधा एक ऐसा पौधा है जो हमारे एक दो साल तक आसानी से चल जाता है, अगर हम इसकी इस तरीके से cutting करते रहें। तो हर season में मैं इसकी cutting करती हूँ, जिससे कि इसमें फ्रूटिंग होती रहती है। और कुछ महीनों पहले हमारे यहाँ बर्फ़ गिरी थी, जिससे इन पौ-, इन पौधों की ब्रांच ख़राब भी हो गई थी, तो उसमें चींटियाँ मिलीबग लाके धर रही थी, इसलिए मैंने उन ब्रांच को भी नीचे से कट कर दिया है। अगर आपकी ब्रांच भी ख़राब हो तो उसे आप पूरा भी हटा सकते हैं। तो इस प्रकार से मैंने सभी पौधों को कट कर दिया है और इससे आपके पौधों को कोई नुकसान नहीं होने वाला है, साथ में आपके पौधों को फ़ायदा ही होगा। लेकिन cutting करना ज़रूरी है। अगर आपके एरिया में मौसम ठंडा हो गया है तभी आप ये cutting करें। तो अब कुछ दिन बाद बारिश होने लगेगी, इसलिए मैं अभी इनकी cutting कर रही हूँ, जिससे कि बारिश का पानी हमारे ग्रो बैग में जाए तो तुरंत पौधों की ग्रोथ होना स्टार्ट हो जाए। तो इस तरीके से मैंने सभी पौधे की cutting कर दी है और ये वाले पौधे पुराने हैं जो मैंने बरसात में लगाए थे, तो इनकी मैंने पहले ही cutting कर दी थी। तो देखिए ये पूरी पत्तियों से भर गए हैं और बरसात आते ही इनमें फ्रूटिंग होना शुरू हो जाएगी। इसी प्रकार आप मिर्च के पौधे में भी cutting करेंगे तो मिर्च में भी मल्टीपल ब्रांच आएंगी और उन पर ढेर सारी मिर्च भी लगेगी। अगर आपने नए पौधे नहीं लगाए हैं तो आप नए पौधों के बीज भी अभी लगा सकते हैं, क्योंकि ये सही समय है। जब तक बारिश आएगी तो पौधे आपके बनकर तैयार हो जाएंगे, फिर आपको उन्हें बड़े ग्रो बैग में लगा देना है। तो इसी प्रकार आप फूलों वाले पौधों की भी ज़रूर cutting करें। अगर हम cutting नहीं करेंगे, उन्हीं ब्रांच को रखेंगे तो उन पर बहुत ही कम फूल आएंगे, देखने में भी हमारे पौधे बेकार लगेंगे। तो देखिए ये gudhal के पौधे हैं जिनकी मैंने जब से इन्हें cutting से लगाया है तब से मैंने इनकी cutting नहीं की है। तो ये कुछ इस प्रकार से देखने में बहुत ही बेकार लग रहे हैं। तो आज मैं इसे पूरा कट करने वाली हूँ। जो भी ब्रांच लंबी हो गई है उन्हें एक बराबर कर रही हूँ, जिससे कि अब ये पौधा एक जैसा दिखेगा तो देखने में ये पौधा अच्छा लगेगा और इसमें ग्रोथ भी अच्छी हो जाएगी। तो अभी हमारे gudhal के पौधे में फूल नहीं खिल रहे थे क्योंकि तेज़ गर्मी की वजह से कलियां तो बन रही थी लेकिन वो सूख जाती थी, इसलिए अब सही समय है। आपने अभी तक अपने पौधों को कट नहीं किया है तो कर लीजिए। और जो ये हम ब्रांच कट कर रहे हैं इनकी cutting भी आप अभी लगा सकते हैं। तो एलोवेरा में आप इसकी cutting को डिप करके लगाएंगे तो ये आसानी से ग्रो हो जाएगी। बरसात के मौसम में cutting बहुत ही आसानी से ग्रो होती है। और अभी हम पौधों को रिपोर्ट भी कर सकते हैं। तो रिपोर्ट आपको शाम के टाइम करना है। तो मैं भी कुछ पौधों को अभी रिपोर्ट करने वाली हूँ, क्योंकि जो पॉलीथीन में ये लगे हुए हैं अब वो ख़राब हो गए हैं। तो अब मैं इन्हें नए ग्रो बैग में या किसी पॉट में लगाऊंगी। तो मैंने ढेर सारे हिबिस्कस और और स्थल कमल जैसे पौधे की cutting की है। इस प्रकार से आप अपने पौधों को कट करके उन्हें घना बना सकते हैं। फिर बाद में ये बारिश में नई ग्रोथ होगी तो ये बहुत ही अच्छे लगेंगे और इनमें ज़्यादा मात्रा में फूल आएंगे। और ज़्यादा मात्रा में अगर आप बैगन के पौधे की cutting करते हैं पुराने वाले की, तो उनमें ज़्यादा बैगन लगेंगे। इस तरीके से cutting करने के बाद अगर आपका ग्रो बैग अच्छा है आप उसे रिपोर्ट नहीं कर रहे हैं तो आप उसमें गुड़ाई करके खाद भी दे सकते हैं। तो खाद में आप गोबर की खाद दे सकते हैं, वर्मी कंपोस्ट दे सकते हैं। तो मैं इसमें एक्स्ट्रा मिट्टी डालने वाली हूँ। तो मिट्टी जिस तरीके से मैं सब्जियाँ उगाती हूँ वही मिट्टी इन सभी जो भी मैंने cutting की है उन पौधों में ऐड करूँगी। तो मिट्टी में मैं पचास परसेंट खाद, चूना, हल्दी पाउडर, राख, नीम के सूखे हुए पत्ते, बची हुई चाय पत्ती, इस तरीके से इन चीज़ों को मिट्टी में मिलाकर इस मिट्टी को उन ग्रो बैग और उन पौधों में डालूँगी, जिससे पौधों को सभी खाद एक साथ मिल जाएगा और बरसात में हमारे पौधे अच्छे से हरे भरे और घने हो जाएंगे। तो इस प्रकार आपको अब बरसात आने से पहले ये काम करना बहुत ही ज़रूरी है। अगर आपके एरिया में बरसात आने वाली है तो आप अभी ये काम कर लें। अगर आपके एरिया में लेट बरसात आएगी तो आप लेट भी इसे कर सकते हैं। तो बरसात आने के सात आठ दिन पहले ही आपको पौधों को इस प्रकार से कट कर देना है। तो उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करें इसी तरह की और वीडियो देखने के लिए। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार और वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका धन्यवाद।